हमें प्रधानमंत्री जी ने जो कानून बनाए हैं उनका हम विरोध करते हैं। ये राजनीति है, इसमें सारे पहले वादा करते हैं, फिर बाद में कोई कुछ भी नहीं करता। हम किसी पे विश्वास नहीं कर सकते। मैं 7 महीने से अपने पिताश्री के साथ यात्रा करी, 1 लाख किलोमीटर हम चले। सुजानगढ़ में हमने BJP का विरोध करा। अब ये जो सरकार है ये तो हमसे हर बोरी पर 300, 400, 500, 600 रुपये ले रही है, तो इस पे क्यों नहीं केस करा जा रहा? इसलिए ये MSP की गारंटी है। अब किसानों की पार्टी का राज रहे।
आज का जो इंटरव्यू है, ये दोनों बच्चे आज इंटरव्यू देंगे हमारी जगह, क्योंकि मैं भी थक गया। आज का ये है कि आज जब तक दिन रहेगा तो पूरा दिन ये देंगे, फिर शाम को मैं दूंगा ये इंटरव्यू देंगे आज।
उन बच्चों को।
आज का इंटरव्यू इनके नाम है, ये देंगे आज इंटरव्यू। आप इनसे जो भी,
ये जो भी बोलेंगे इसकी जिम्मेदारी आपकी है।
हाँ जो भी बोल देंगे, इनसे क्वेश्चन करो, आप बच्चे हैं, इनसे क्वेश्चन करो और इनका हौसला अफजाई भी करना है आपको।
पहले तो अपना नाम बताओ। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम Angad singh है, मैं भरतपुर राजस्थान से हूँ।
भरतपुर से हो।
हाँ जी,
यहाँ किसान आंदोलन में आए हो, इसके बारे में कुछ जानते हो?
बहुत कुछ जानता हूँ।
क्या जानते हो?
देखिए, ये जो किसान आंदोलन है ये 3 काले कानून हैं, उनको रद्द करवाने के लिए है और MSP की गारंटी के लिए।
आपको पता है आप भी इनके साथ आए हो?
हाँ, हम लेकिन ये हमारे रिश्तेदार नहीं है, ये हमें टिकैत अंकल ने इनसे मिलाया था, हमारी मुलाकात हुई थी और फिर हम दोनों ने इंटरव्यू की सोची तो हम इंटरव्यू देने।
जैसा कि पहले पूछना चाहूंगी, यहाँ किसान आंदोलन चल रहा है तो यहाँ अभी कितना टाइम हो गया है?
हाँ, ये 7 महीने हो गए किसान आंदोलन को।
तुम कब आए हो?
देखिए, मैं 7 महीने से अपने पिताश्री के साथ यात्रा करी, 1 लाख किलोमीटर हम चले। सुजानगढ़ में हमने BJP का विरोध करा था, काले झंडे दिखाए थे। हम 1 लाख किलोमीटर चल लिए हैं। हमने पहले महीने से ही यात्रा शुरू करी थी और हम पूरे घूमे, हर बॉर्डर पे गए हैं। ऐसा कोई बॉर्डर नहीं है जिस पे हम गए ना हो।
हर बॉर्डर पे गए हो तो क्या लगता है हर बॉर्डर पे जाके कि बिल वापस होंगे?
देखिए, बिल तो वापस होंगे और MSP की गारंटी भी मिलेगी, भले ही समय लगेगा पर होगा।
कितना समय लगेगा? जैसे राकेश टिकैत जी कहते हैं 2024 तक,
देखिए, इसका कुछ कह नहीं सकते। अगर ये बिल वापस नहीं करेंगे तो गद्दी वापस करेंगे, या तो गद्दी वापस करो नहीं तो बिल वापस करो।
जैसा कि अभी कहा गद्दी वापस करेंगे, तो 2022 में चुनाव है, इसका फर्क पड़ेगा उस पर?
क्यों नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। अगर इन्होंने फिर भी बिल और बिजली के कानून नहीं रद्द करे तो हम भी यहीं डटे रहेंगे। अगर उसने कर भी दिए फिर हम एक पार्टी रखेंगे, सब जो भी यहाँ पर किसान डटे हुए हैं उनके लिए। लेकिन जो ये मोदी सरकार के दूसरे नकली किसान हैं उन्हें भी हम जान के ही रहेंगे, ढूंढ के ही रहेंगे।
एमएसपी के बारे में क्या जानते हो आप?
एमएसपी के बारे में मैं ये जानता हूँ, मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। जब हम एक बंदा 100 रुपये चोरी कर लेता है तो उस पर भी केस होता है। तो अब ये जो सरकार है ये तो हमसे हर बोरी पर 300, 400, 500, 600 रुपये ले रही है, तो इस पे क्यों नहीं केस करा जा रहा? इसलिए ये एमएसपी की गारंटी होनी चाहिए।
मतलब तुम चाहते हो कि सरकार पे केस किया जाए?
नहीं, मैं ये नहीं चाहता, मैं ये कहता हूँ कि एमएसपी की गारंटी दे दो आप, एमएसपी की गारंटी दे दो, सब खत्म ही हो जाएगा। और काले कानून वापस कर दो।
काले कानून क्या है ये पता है?
काले कानून तो देखिए, मुझे इतनी अभी हम और घूम रहे हैं, अभी और हम आगे जाएंगे यात्रा में, तो अभी मुझे इतनी नॉलेज नहीं हो पाई है। जितनी अभी मुझे नॉलेज है उतना मैं आपको ज़रूर बता सकता हूँ। देखो, मुझे इतनी नॉलेज है कि हम सबको जगाते हैं। मेरे पिताश्री के साथ मैं जब गांव में गया सुजानगढ़ में, तो वहाँ पे हम जब गए तो वहाँ पे हम गांव-गांव गए, गांव-गांव में गए, किसानों को पता नहीं था इसके बारे में, तो उनको बताया। तो फिर जिनको पता था उन्होंने कहा हम आपके साथ ज़रूर हैं, हम बीजेपी को वोट नहीं देंगे, चाहे किसी को भी दे देंगे, पर बीजेपी को वोट नहीं देंगे।
बीजेपी तुम्हें अच्छी नहीं लगती या तुम्हारे घर वालों को अच्छी नहीं लगती?
देखिए, पूरे किसानों को ही लगती है।
प्रधानमंत्री जी कैसे लगते हैं?
प्रधानमंत्री और बीजेपी पार्टी दोनों एक ही है। प्रधानमंत्री भी बीजेपी में है, तो इसलिए हमें प्रधानमंत्री जी ने जो कानून बनाए हैं उनका हम विरोध करते हैं। बीजेपी पार्टी का हम विरोध नहीं करेंगे। हम नरेंद्र मोदी जिन्होंने ये फैसला लिया है, जिन्होंने सहमति करी है, उनका हम विरोध करेंगे।
जैसा कि अभी इन्होंने बताया कि हम बीजेपी का विरोध नहीं करेंगे, जिन्होंने कानून बनाए उनका विरोध करेंगे, तो आपकी कोई ऐसी पार्टी है जो आपको पसंद हो?
हमें कोई भी पार्टी है जो नहीं पसंद। ये जो कानून हैं तीन, वो सब ने मिलजुल के ही बनाए हैं, इसलिए हमें कोई भी पार्टी बिल्कुल नहीं पसंद।
आपके हिसाब से आप बेस्ट नेता कौन सा है, पॉलिटिशियन कौन सा है?
हमारा नेता है जो वो किसान ही है।
एक पॉलिटिशियन में
आपको लगता है यूपी चुनाव में जो किसान है वो लगातार जैसे रैली कर रहे हैं, असर देखने को मिलेगा?
मिलेगा।
यूपी चुनाव में क्या सोच रहे हैं आप? अभी रैली आप लोग कर रहे हो, जा रहे हो गाँव गाँव?
हम रैली में हर एक गांव में गए थे और हर एक बॉर्डर पे गए थे, कुंडली बॉर्डर गए थे, यहाँ भी आए हैं हम, टिकरी बॉर्डर, हर जगह जाके आए हैं।
क्या लगता है कि यूपी में कौन आ सकता है 2022 में?
देखिए, यूपी में तो हम बता नहीं सकते, यूपी में बराबर का है, बीजेपी भी बराबर की है, कांग्रेस भी बराबर की है, आरएलपी भी बराबर की है, सारे बराबर के हैं।
अच्छा, आपने बीजेपी को खराब बताया, मोदी जी को खराब बताया,
अब ये डिपेंड हम पे करता है, किसानों पे करता है, राकेश टिकैत जी पे करता है कि वो कहाँ कहाँ जाते हैं, कैसे कैसे करते हैं, वो सारा क्या करते हैं।
आपके हिसाब से बेस्ट नेता कौन सा है आपका?
मेरे हिसाब से बेस्ट नेता तो देखिए कोई नहीं है, वो ही नेता है, एक नेता था हमारा भगत सिंह और गांधी जी।
आज़ादी के बाद जिस पे आप भरोसा कर सकते हैं कि आपका ये बिल वापस कर लेगा?
आज़ादी किसी पे भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये राजनीति है, इसमें सारे पहले वादा करते हैं, फिर बाद में कोई कुछ भी नहीं करता। हम किसी पे विश्वास नहीं कर सकते।
तो किसानों का यहाँ पे बैठना बेकार है फिर।
नहीं, हमें बिल वापसी करवानी है और इससे ही करवाएंगे।
अगर ये नहीं करेंगे, जैसा टिकैत जी ने कहा 2024 तक बैठेंगे, तो 2024 के बाद भी तो कोई आएगा। तो ऐसा कौन है जिस पे आप भरोसा करते हैं?
2024 के बाद जो आएगा ना, मैं आपको समझाता हूँ, जो 2024 के बाद आएगा उसको अब अगली बार भी अपनी लानी है सरकार, तो वो अगर ये वापसी नहीं करेगा तो हम इसकी गद्दी तो ले ही लेंगे एक बार, और फिर जो आएगा ना फिर उसको तो अपनी अगली बार भी सरकार लानी है, तो उसको ये तो करना ही पड़ेगा।
भारत में अभी ऐसा कोई भी पॉलिटिशियन नहीं बचा है जिस पर भरोसा किया जा सके,
हाँ, सही बात है आपकी, कोई नहीं बचा।
नहीं बचा है।
तो कैसे फिर आप सोच रहे हैं अगली बार आप किसको वोट देंगे जो आपका कानून वापस कर ले?
देखिए, मेरा सोचना तो ये है कि किसानों को एक अपनी पार्टी बनानी चाहिए।
अच्छा, किसानों को।
हाँ
और ये सारे जो पॉलिटिशियन हैं इनको संन्यास ले लेना चाहिए।
हाँ, इनको फिर हम बताएंगे, किसान बताएंगे, लो हमें भी दम है, हमने भी पार्टी बनाई, अब किसानों की पार्टी का राज रहेगा, फिर तुम ऐसे ही रहो।
तो टिकैत जी को ये मशवरा क्यों नहीं देते हैं?
हाँ जी,
टिकैत जी को भी मशवरा दीजिए कि पार्टी बनाए।
देखिए उनको मैंने सुझाव दिया है, अब उनके हाथ में है वो क्या करते हैं।
अच्छा, आपने सुझाव दिया है?
हमने तो सुझाव दिया है।
चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।